हेलो एस्पायरेंट्स, कैसे हो सब? बढ़िया। आज अपन पढ़ने वाले हैं cockroach, ठीक है। वन शॉट लेक्चर होने वाला है और अगले 15 से 20 मिनट के अंदर ये cockroach जो है वो आपके दिमाग में पूरा सेट होने वाला है। हर एक लाइन आपके दिमाग में फिट कर दूंगा, एनसीईआरटी की पूरी फिल्म चला दूंगा, ठीक है। तो सुनना करना क्या होगा आपको, सुनना होगा मुझे 15 से 20 मिनट ध्यान से सुन लेना बस, फिर काम सेट है अपना। तो स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम प्रदीप है, आज अपन पढ़ने वाले हैं cockroach, हिंदी में इसको बोलते हैं तिलचट्टा, ठीक है। तो इसको स्टार्ट करते हैं। पहले इसका देख लो भैया, क्या किसी का परिवार की बातें कर लेते हैं, इसका जो थोड़ा सा ना इसको इंट्रोडक्शन देख लेते हैं क्या है जो cockroach है। फाइलम कौन सा, इसका जो संघ है वो कौन सा है, आर्थ्रोपोडा, ठीक है। आर्थ्रोपोडा संघ जो है उसका ये मेंबर है। आर्थ्रोपोडा हिंदी में संधिपाद है, ठीक है। क्लास कौन सी है, मतलब वर्ग कौन सा है इसका, इंसेक्टा, कीट वर्ग से आता है ये। Cockroach कौन से वर्ग के अंदर है, कीट वर्ग के अंदर है, ये आप सबको पता है। साइज कितनी होती है भैया cockroach की, तो भैया वन बाई फोर इंच से लेकर थ्री इंच तक, ठीक है, तीन इंच तक होती है इसकी साइज, ठीक है। इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करें तो जीरो पॉइंट सिक्स से जीरो मतलब जीरो पॉइंट छह से ये सात, सात पॉइंट छह सेंटीमीटर तक इसकी साइज होती है। तो ये साइज आपको ध्यान में रहनी चाहिए, आ सकती है। टाइप की बात करें तो क्या है, इसे रात्रि, ये कैसा होता है, रात्रिचर होता है और सर्वभक्षी प्राणी है, ठीक है। रात्रिचर मतलब रात को, मतलब रात को इसको दिखता है, ठीक है। और ये सर्वभक्षी प्राणी कुछ, कुछ भी खा सकता है, ठीक है, कुछ भी खा लेगा। अब आगे चलते हैं भैया, बात करें किसकी, इसकी मॉर्फोलॉजी की, बाह्य आकारिकी की बात करते हैं। जो cockroach जो है उसकी मॉर्फोलॉजी कैसी है, उसकी बाह्य आकारिकी कैसी है, उसकी बात कर लेते हैं। तो भैया जो शरीर जो है ना, इसके शरीर मजबूत काइटिन युक्त बाह्य, बाह्य कंकाल, ठीक है, बाह्य कंकाल से बना हुआ होता है। और वो कैसे रंग का होता है, भूरे रंग का होता है, ठीक है। जिनका जो शरीर है, इनका जो शरीर है वो किससे बना हुआ होता है, काइटिन युक्त, काइटिन युक्त बाह्य, ठीक है, काइटिन युक्त बाह्य कंकाल से बना हुआ होता है। और वो बाह्य कंकाल कैसा होगा, भूरे रंग का होगा। बाह्य कंकाल में मजबूत पट्टिकाएं होती हैं, और जो बाह्य कंकाल है उसके अंदर कैसी पट्टिकाएं होती हैं, मजबूत पट्टिकाएं होती हैं, ठीक है। और उन पट्टिकाओं को क्या बोलते हैं, कठक बोलते हैं। क्या बोलते हैं, कठक बोलते हैं। इंग्लिश में बात करूं तो उनको क्या बोलते हैं, स्क्लेराइट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, स्क्लेराइट, हिंदी में कठक बोलते हैं। जो इनके, जो इनका जो शरीर है, इनका जो शरीर है वो बाह्य कंकाल से बना हुआ होता है। और जो बाह्य कंकाल है वो किससे बना हुआ आता है, मजबूत पट्टिकाओं से बना हुआ आता है। और मजबूत पट्टिकाओं को क्या बोलेंगे, कठक बोलेंगे, इंग्लिश में स्क्लेराइट बोलेंगे। अब ये जो कठक है, ये कठक है, ये अगर पृष्ठावली है, ठीक है, पृष्ठ वाली है, अगर ये कठक जो है वो पृष्ठ वाली है तो इनको क्या बोलेंगे, पृष्ठकांश बोलेंगे। और ये अगर अधर वाली है तो इनको क्या बोलेंगे, अधरकांश बोलेंगे। ये बात क्लियर है, आगे चलेंगे अब, ठीक है। ये खंड आपस में, ये जो मैंने आपको बताया ना, ये वाले, ये जो खंड है, ये जो खंड है, ये जो पट्टिकाएं हैं, ये आपस में जुड़ी हुई होती हैं, ठीक है। ये खंड आपस में, आपस में पतली झिल्ली से जुड़े होते हैं, एक पतली झिल्ली है उससे जुड़े हुए होते हैं। उस पतली झिल्ली का नाम क्या है, संधिकारी झिल्ली या फिर संधि झिल्ली। संधिकारी झिल्ली, ये जो झिल्ली है, ये पतली झिल्ली होती है, जोड़ने का काम करती है, खंडों को आपस में जोड़ने का काम करती है। और इसका नाम क्या है? संधिकारी झिल्ली या फिर संधि झिल्ली। अब आगे चलते हैं। अब अपन इसके अंदर जो अपनी बाह्य आकारिकी है, जो अपनी मॉर्फोलॉजी है cockroach की, इसके अंदर क्या पढ़ेंगे अपन? सिर की बात करेंगे, सिर को पढ़ेंगे, वक्ष को पढ़ेंगे और उदर को पढ़ेंगे। सिर, वक्ष और उदर, ये तीन चीजें अपन बाह्य आकारिकी के अंदर पढ़ेंगे। तो पहले बात कर लेते हैं सिर की, ठीक है। सिर की इंग्लिश में हेड, ठीक है। कैसा होता है भैया? त्रिकोणीय होता है। कैसा होता है? त्रिकोणीय होता है। जो cockroach के अंदर जो सिर होता है वो कैसा होता है? त्रिकोणीय होता है। शरीर के अनुदैर्ध्य अक्ष के साथ लगभग समकोण बनाता है, ठीक है। ये कैसा 90 डिग्री पर होता है। जो आपका सिर होता है, मतलब आपका नहीं, cockroach का जो सिर होता है वो 90 डिग्री पर होता है, 90 डिग्री लगभग समकोण पर होता है। एक जोड़ी संयुक्त नेत्र होती है, एक जोड़ी इनके अंदर संयुक्त नेत्र होती है, ठीक है। मतलब एक जोड़ी मतलब दो आंखें होती हैं, ठीक है। और वो कौन सी कैसी आंखें होंगी? संयुक्त आंखें होंगी, ठीक है। छह खंडों के मिलने से बनता है। ये जो सिर जो है ये छह खंडों के मिलन से इन cockroach का सिर बनता है। cockroach का सिर कैसे बनता है? छह खंड आपस में मिलेंगे, उससे क्या बनता है? सिर बनता है। झिल्ली युक्त सॉकेट से एक जोड़ी श्रृंगिका निकलती है। एक झिल्ली युक्त सॉकेट होगा, झिल्ली युक्त सॉकेट होगा, उस सॉकेट से क्या निकलेगी? ऐसा सॉकेट है, उससे ऐसा क्या निकलेगी? धागे जैसा, धागे जैसा एक क्या निकलेगी? श्रृंगिकी निकलेगी। क्या निकलेगी? श्रृंगिका, ठीक है, श्रृंगिका, ठीक है। इंग्लिश में बात करूं तो एंटीना, ठीक है, एंटीना निकलेगा। जो आपने देखा वो cockroach अगर देखा है तो सबने देखी रखा होगा, तो उसके जो एंटीना से ऊपर निकले होते हैं ना, उसको श्रृंगिका बोला है। काटने व चबाने वाले मुखांग होते हैं, और इसके अंदर सिर के अंदर ही आते हैं, काटने और चबाने वाले इनके अंदर मुखांग होते हैं। अब बात करें किसकी? मुखांग, ठीक है। मुखांग कौन कौन से हैं उनकी बात कर लेते हैं। हिंदी इंग्लिश में बात करें तो माउथ पार्ट्स कौन से हैं उनकी बात कर लेते हैं। तो इनके अंदर एक तो है उधरवोष्ठ, क्या है? उधरवोष्ठ, ठीक है। उधरवोष्ठ मतलब ऊपर का जो जबड़ा है, ऊपरी जो जबड़ा है वो क्या है? उधरवोष्ठ, ठीक है। एक तो उधरवोष्ठ है इनके अंदर, इंग्लिश में बात करूं तो लेब्रम अपर लिप, ठीक है। एक है अधोरोष्ठ, ठीक है, एक है आधारोष्ठ, ठीक है। ये क्या है? ये क्या है? लेबियम है, लेबियम है लोअर लिप, ठीक है। ये ऊपरी जबड़ा हो गया, ये नीचे वाला जबड़ा हो गया। एक होता है इनके अंदर चिप्पू का, ची, चिबू का अस्थि, एक होती है चिबू का अस्थि, तो चिबू का अस्थि इंग्लिश में मैंडिबल। एक होता है जंबिका, एक होती है इनके अंदर जंबिका, ठीक है। ये है कि मैक्सिली। एक होता है इनके अंदर अधोग्रसनी, ठीक है। एक है इनके अंदर, इनके अंदर क्या है? अधोग्रसनी। इंग्लिश में बात करूं तो ये क्या है? हाइपोफेरिंग्स है। हाइपोफेरिंग्स जो जीवा को, जो क्या है, जीवा को रिप्रेजेंट करती है। क्या है? जीवा को रिप्रेजेंट करती है। इंग्लिश में टंग, टंग होती है। तो ये आपको याद होनी चाहिए, उदरवष्ट, ठीक है, अधोरष्ट और चिंबुका, चिबुका अस्थि और जंभिका और अधोग्रसनी, ये इसके क्या है? मुखांग हैं। अब आगे चलते हैं, बात करेंगे वक्ष की। सिर की अपन ने बात कर ली, अब बात करेंगे वक्ष की बात करेंगे। इंग्लिश में वो क्या बोलते हैं? वक्ष को थोरेक्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? थोरेक्स। अब इसके अंदर जो वक्ष होता है वो तीन भागों के अंदर डिवाइड होता है, तीन भागों के अंदर विभाजित होता है। तो एक है अग्रवक्ष, एक है मध्यवक्ष और एक पश्चवक्ष। नाम से पता लग रहा है अग्रवक्ष आगे वाला अग्रवक्ष होगा, बीच वाला मध्यवक्ष होगा और जो लास्ट में होगा वो पश्चवक्ष है, ठीक है। एक एक की बात कर लेते हैं। जो अग्रवक्ष है इसके अंदर दो टांगे होती हैं, मध्य वक्ष वक्ष के अंदर भी दो टांगे होती हैं और पश्च वक्ष के अंदर भी दो टांगे होती हैं। तो दो तीनों के अंदर क्या है, दो दो टांगे होती हैं, ये बात क्लियर है, ठीक है। जो अग्रवक्ष है इसके अंदर कोई पंख नहीं होता है, ठीक है, ध्यान से सुनो, अग्रवक्ष के अंदर कोई भी पंख नहीं होता है, लेकिन जो मध्यवक्ष है, जो मध्यवक्ष है इसके अंदर अग्रपंख होता है। अब आप यहां पर कंफ्यूज बिल्कुल मत होना यार कि अग्रपंख आ रहा है तो वह अग्रपक्ष अग्रवक्ष से निकलेगा, नहीं भैया, अग्रवक्ष के अंदर कोई भी पंख नहीं होता है। जो अग्रपंख होता है, जो अग्रपंख होता है वो कहां से निकलता है, वो निकलता है मध्यवक्ष से निकलता है। और पक्ष पश्च वक्ष के अंदर कौन सा होता है, पश्च पंख होता है। आगे चलते हैं, अग्रपंख की और पश्च पंख की बात कर लेते हैं। तो जो अग्रपंख है, अग्रपंख है वो कैसा होता है, अपारदर्शी होता है, अपारदर्शी होता है और गहरे रंग का होता है। जो अग्रपंख होता है वो कैसा होता है, अपारदर्शी होता है और गहरे रंग का होता है। और जो पश्च पंख है वो कैसा होता है, पारदर्शी होता है और कैसा होता है, और पारदर्शी होता है, मतलब एक दूसरे, मतलब ऐसे देख सकते हैं, रंग रंग का कुछ भी नहीं होता। अगर आपने ध्यान से cockroach को देखा है ना कभी, मतलब सब देख ही लेते हैं, मैंने देखा है ना, तो ध्यान से देखा है ना, तो उसके अंदर देखो ऊपर ऊपर जो पंख होते हैं ना, ऊपर जो पंख होते हैं वो तो थोड़े गहरे काले काले से होते हैं, ठीक है। और उसके अंदर, उसके अंदर एक नीचे थैली जैसे ना, जैसे आपकी जो पॉलीथीन आती है ना, जो व्हाइट कलर वाली पॉलीथीन आती है, वैसे से पतले से पतले से और भी पंख नीचे से निकले हुए होते हैं। जब वो उड़ता है ना, जब वो उड़ता है तो जो काले वाले हैं वो ऊपर हो जाते हैं और उसके बाद में उनसे नीचे वाले से उड़ता है। तो ऐसा आपने देखना, कभी आपको cockroach दिखे ना तो देखना। तो ये जो अग्रपंख होते हैं वो कैसे होते हैं, लेदरी होते हैं। कैसे होते हैं, लेदरी, मतलब कठोर होते हैं। कैसे होते हैं, कठोर होते हैं। और ये जो पश्च पंख होते हैं ये कैसे होते हैं, झिल्ली नुमा होते हैं। कैसे होते हैं, झिल्ली नुमा होते हैं। और जो अग्र पंख है ये पश्च पंखों को ढकते हैं। मैंने आपको बताया ना, cockroach को कभी देखोगे ना तो आप देखना कि जो जो काले वाले पंख होते हैं, जो अग्र पंख हैं, जो काले वाले कौन से अग्र पंख हैं, वो किसको ढके हुए होते हैं, जो पश्च पंख है ना, पश्च पंख है, इनको ढके हुए रहते हैं। जब जब आराम कर रहा है, जब cockroach जब आराम कर रहा है, बैठा है, उड़ नहीं रहा है, उस टाइम पर, उस टाइम पर पश्च पंखों को कौन ढके हुए रहता है, अग्र पंख ढके हुए होता है, ठीक है। ये कोई रोल प्ले नहीं करते, कोई उड़ने में कोई सहायता नहीं करते, अग्र पंख कोई सहायता नहीं करते, ये मान लो कि कपड़े हैं जी, ठीक है। और जो पश्च पंख है ना, मतलब कपड़े मैं क्यों बताऊं कि ढक ढके रखते हैं ना उसको cockroach को, इसलिए कपड़े होता है। जो पश्च पंख है वो क्या है, उड़ने में मदद करते हैं, ये ध्यान में होनी चाहिए आपको बात। अब आगे चलते हैं, बात करेंगे इसकी उदर की। सिर की बात कर ली, वक्ष की बात कर ली, अब बात कर लेंगे भैया उदर की। तो उदर क्या है, दस खंडों से बना हुआ होता है, ठीक है। नर और मादा, नर और मादा दोनों के अंदर ही दस खंडों से इनका उदर क्या है, बना हुआ होता है, मतलब उदर के अंदर दस खंड होते हैं, ठीक है। गुदीय लूब, गुदीय लूब किसके अंदर है, गुदीय लूम किसके अंदर है, गुदीय लूम किसके अंदर है, मतलब एनल सरसाई जो है वो किसके अंदर होती है, नर और मादा दोनों के अंदर होती है। गुदीय लूम दोनों के अंदर होती है, नर और मादा दोनों के अंदर होती है। और गुदाशुक, जो गुदाशुक है वो जो एनल स्टाइल है, इंग्लिश में एनल स्टाइल, हिंदी में गुदाशुक, ये सिर्फ और सिर्फ नर के अंदर होती है। ये आपको बात बहुत ध्यान में होनी चाहिए, कंफ्यूज बिल्कुल मत होना। जो गुद, जो गुदीय लूम है वो किसके अंदर, नर और मादा दोनों के अंदर होती है। और जो गुदाशुक है वो सिर्फ और सिर्फ नर के अंदर होती है, ठीक है। अब आगे चलते हैं, बात करें फीमेल के अंदर। फीमेल के अंदर जो अधरक है, फीमेल के अंदर जो अधरक है अधरक है सातवां, आठवां और नौवां, ठीक है। कौन सा अधरक है? सातवां, आठवां और नौवां, ठीक है। ये तीनों आपस में मिलकर क्या बनाते हैं? जनन कोष्ठ बनाते हैं। फीमेल की बात हो रही है, मादा के अंदर, मादा के अंदर सातवां, आठवां और नौवां, नौवां जो अधरक है, नौवां जो अधरक है, ये सारे तीनों मिलकर क्या बनाते हैं? जनन कोष्ठ या फिर जननिक कोष्ठ बनाते हैं। ये बात आपको पता होनी चाहिए। और जो सातवां जो अधरक होता है ना, जो सातवां अधरक होता है वो कैसा होता है? नौकाकार। कैसा होता है? नौकाकार, मतलब बोट शेप का होता है। कैसा होता है? बोट शेप का होता है। फिर आगे चलो जी, अब बात करें किसकी? आंतरिक आकारी की। अपने बाह्य आकारी की पढ़ ली, अब बात करेंगे आंतरिक आकारी की, ठीक है। इंग्लिश से बात करूं तो एनाटॉमी पढ़ेंगे, किसकी? Cockroach की एनाटॉमी पढ़ेंगे। इसके अंदर क्या क्या पढ़ने वाले हैं? पाचन तंत्र पढ़ने वाले, श्वसन तंत्र पढ़ने वाले, तंत्रिका तंत्र, उत्सर्जन तंत्र पढ़ेंगे और परिसंचरण तंत्र पढ़ेंगे और प्रजनन तंत्र पढ़ने वाले हैं। अब पहले स्टार्ट करते हैं पाचन तंत्र से, एक एक को पढ़ेंगे। पाचन तंत्र इंग्लिश में डाइजेस्टिव सिस्टम, इसको जैसे मैंने यहाँ पर यहाँ बना रखा है, इसको ऐसे ऐसे आपको याद होना चाहिए, मतलब क्या है, नॉर्मल बातें हैं। स्टार्ट कहां से होता है? माउथ, जैसे अपने के अंदर मुंह है सबसे पहले तो माउथ से स्टार्ट होगा। उसके बाद में क्या आएगा? ग्रसनी। उसके बाद क्या आएगी? माउथ के बाद में ग्रसनी आएगी। खाना कहां जाएगा? माउथ, माउथ से कहां जाएगा? ग्रसनी के अंदर, मतलब फेरिंग्स के अंदर जाएगा। उसके बाद में कहां जाएगा? ग्रसिका के अंदर जाएगा। ग्रसिका क्या है? ईसोफेगस है, ठीक है। उसके बाद में किसके कहां जाएगा? स्वस्थ के अंदर। कहां जाएगा? स्वस्थ के अंदर। स्वस्थ क्या है? क्रोप है। क्या है? क्रोप। स्वस्थ मैं बता दूं, इनका पेट है, ठीक है। स्वस्थ क्या है? इनका पेट है, ठीक है। स्वस्थ के बाद में कहां जाएगा? पेशणी। स्वस्थ के बाद में क्या है? पेशणी है, ठीक है। पेशणी को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? गिजार्ड, गिजार्ड बोलते हैं, ठीक है। और पेशणी के बाद में क्या आता है? मध्यंत। और मध्यंत और पेशणी के बीच में क्या होती है? यकृत अंधनाल होती है। क्या होती है? यकृत अंधनाल होती है, ठीक है जी। और ये कितने नंबर में होते हैं? छह और आठ, ठीक है। छह से आठ होते हैं। ये जो यकृतीय जो अंधनाल होती है कितने होते हैं? छह से आठ होते हैं, ठीक है। जो मध्यंत है इसके बाद में क्या आता है? क्षुद्रांत, उसके बाद में आता है वृद्रंत्र और उसके बाद आता है मलाशय, ठीक है। और जो क्षुद्रांत और जो मध्यंत है इनके बीच में क्या होती है? मेलपीगी नली होती है। क्या होती है? मेलपीगी नली। इनका नंबर कितना होता है? संख्या आपको याद होनी चाहिए। जो यकृतीय जो अंधनाल है इसकी है छह से आठ होती है, और जो मेलपीगी नली है इसका कितनी होती है? सौ से डेढ़ सौ, ठीक है। ये नंबर में कितनी होती है? सौ से डेढ़ सौ होती है, ठीक है। अब बात सुनो, ये जो पेशणी होती है ना, ये जो पेशणी है, गिजार्ड जो है, ये जो पेशणी है, ये किसमें काम आती है? भोजन को पीसने में काम आती है। जो पेशणी है, नाम से पता लग रहा है ना, पेशणी पीसने में, ठीक है। तो पेशणी जो है, जो गिजार्ड है, वो किसमें काम आती है? भोजन को पीसने में। और पीसने के लिए कुछ तो चाहिए ना, तो इसके अंदर क्या है? छह दांत हैं, जो छह क्या नुकीले दांत से होते हैं इसके अंदर। क्या है? छह इसके अंदर टीथ है। क्या है? नुकीले टीथ है, नुकीले दांत होते हैं इसके अंदर, ठीक है। और ये आपको एग्जाम के अंदर आया हुआ है और आ सकता है, तो आपको याद होना चाहिए। पेशणी किस काम आती है? पीसने में काम, भोजन को पीसने में काम आती है, और इसके अंदर छह दांत होते हैं। अब और आगे सुनो कि ये जो है ना, ये जो इतना है, जो पेशणी तक है, माउथ से लेकर, माउथ से लेकर, मुंह से लेकर पेशणी तक क्या है? फोरगट होता है। इसको क्या बोलते हैं? अग्रांतर। क्या बोलते हैं? अग्रांतर, ठीक है। ये जो मध्यंतर, इसको क्या बोलते हैं? मिडगट, मध्यांतर, ठीक है। और ये जो क्षुद्रांत जो और जो वृद्धंत्र और जो मलाशय है, ठीक है, इनको क्या बोलते हैं? हिंडगट, पश्चांतर, ठीक है।
जो मध्यांतर है ना, मध्यांतर जो है वो पतला होता है। मध्यांतर जो है वो आप डायग्राम देखना एनसीईआरटी के अंदर, मध्यांतर जो होता है ना वो पतला होता है किसके कंपेयर में, किसकी तुलना में, किसकी तुलना में, जो पश्चांतर है, पश्चांतर वो थोड़ा चौड़ा होता है और मध्यांतर पतला होता है। यह आपको बात याद होनी चाहिए। यकृतीय जो अन्नाल है ये किस काम आती है, ये भैया डाइजेशन के अंदर काम आती है, पाचन, पाचन कराएगी, ठीक है। पाचन कौन कराएगी, जो यकृतीय जो अन्नाल है ये क्या कराएगी, पाचन कराएगी। और जो मेलपीगी जो नली है ना, मेलपीगी नली है ये किस काम आएगी, ये काम आएगी हेल्प इन एक्सक्रीशन, ठीक है, उत्सर्जन में हेल्प करेगी, उत्सर्जन में सहायता करेगी। अब आगे चलते हैं, बात करेंगे इसकी उत्सर्जन तंत्र की बात कर लेते हैं। किसकी बात करेंगे, उत्सर्जन तंत्र की, एक्सक्रीटिव सिस्टम की बात करेंगे। तो भैया इसके अंदर मेलपीगी नली द्वारा होता है, मैंने आपको यहां बताया ना कि जो भैया जो मेलपीगी नली है ये किसमें काम आती है, हेल्प इन एक्सक्रीशन, उत्सर्जन में काम आती है, हेल्प करती है। तो यहां पर मैंने आपको बताया उत्सर्जन तंत्र पढ़ रहे हैं, इसके अंदर क्या है, मेलपीगी नली द्वारा होता है उत्सर्जन, ठीक है। cockroach के अंदर, cockroach के अंदर क्या है, यूरिक, cockroach कैसा होता है, यूरिका अम्ल, यूरिका अम्ल उत्सर्गी होता है। कैसा होता है, यूरिका अम्ल उत्सर्गी होता है, ठीक है। cockroach कैसा होता है, यूरिका अम्ल उत्सर्गी, ठीक है। क्या मतलब, क्या मतलब इसका कि भैया ये यूरिक अम्ल निकालता है, ठीक है। उत्सर्जन में क्या निकालता है, यूरिक अम्ल निकालता है, इसलिए क्या बोला गया है इसको, यूरिक अम्ल उत्सर्गी बोला गया है, ठीक है। वसापिंड, वसापिंड वर्काणु उपत्वचा और यूरिकोज ग्लैंड, वसापिंड, ठीक है, वर्काणु उपत्वचा और यूरिक, यूरिकोज ग्लैंड, ये तीनों जो है ना, ये तीनों भी क्या कर, किसमें सहायता करती है, उत्सर्जन में सहायता करती है, ये भी उत्सर्जन में सहायता करते हैं। कौन, वसापिंड, वर्काणु उपत्वचा और आपकी यूरिकोस ग्लैंड। अब बात करेंगे इसकी परिसंचरण तंत्र की। किसकी बात करेंगे, परिसंचरण तंत्र की बात करेंगे, ब्लड वेस्कुलर सिस्टम की बात करेंगे। तो ध्यान से सुनना, ये एक तो खुले प्रकार का होता है, जो परिसंचरण तंत्र होता है cockroach के अंदर वो कैसा होता है, खुले प्रकार का होता है, ठीक है, खुले प्रकार का होता है, मतलब इनके अंदर ज्यादा ज्यादा वो क्या है, रक्त वाहिनी, जो रक्त वाहिनियां हैं वो ज्यादा नहीं होती है इनके अंदर, वो ज्यादा नहीं होती है, ब्लड जो है वो ऐसे ही घूमता रहता है अपने के अंदर, तो पूरा सिस्टम बना हुआ अच्छा, इनके अंदर ऐसा कुछ नहीं है, और ठीक है, खुले प्रकार का है, ठीक है। रुधिर जो वाहिनियां है वो अल्प विकसित होती है, मैंने आपको बताया, इसीलिए तो क्या खुले प्रकार का, क्योंकि इनके अंदर क्या है, रुधिर जो वाहिनियां है वो कैसी है, अल्प विकसित है, ठीक है, अल्प विकसित है, पूरी तरह विकसित नहीं है। रुधिर वाहिनियां, रुधिर वाहिनियां रुधिर गुहा में खुलती हैं, इनके अंदर एक स्पेस होता है, एक जगह होती है, खाली जगह, जिसको क्या बोला गया है, रुधिर गुहा बोला गया है, रुधिर गुहा बोला गया है। वहां पर क्या है, ये जितनी भी ये रुधिर वाहिनियां है वहां पर क्या है, रुधिर गुहा के अंदर खुल जाती हैं, ठीक है। अब आगे देखो, रुधिर जो लसिका है, रुधिर लसिका जो है इंग्लिश में बात करो तो हीमोलिम्फ बोलते हैं। रुधिर लसिका किस किस से बनी हुई होती है, रंगहीन प्लाज्मा, रंगहीन प्लाज्मा और रुधिर, रुधिराणुओं से, ठीक है, रुधिराणुओं से, ठीक है, रंगहीन प्लाज्मा और रुधिराणुओं से मिलकर बनी हुई होती है कौन, रुधिर लसिका। अब आगे चलते हैं, बात करेंगे इसकी हार्ट की, इनके अंदर जो दिल है वो कैसा होता है, हृदय की बात कर लेते हैं। तो हृदय भैया कैसा होता है, लंबी पेशीय नली होती है, ठीक है। हृदय इनके अंदर कैसा होता है कि लंबी सी पेशीय नली होती है, वही इनके अंदर क्या है, हृदय है, ठीक है। और पोजीशन की बात करें तो इनकी जो पोजीशन है वो कैसी होती है, जो हृदय उसकी पोजीशन कहाँ है, ठीक है, तो कहाँ है, रुधिर गुहा में वक्ष, रुधिर गुहा में वक्ष और अधर की मध्य पृष्ठीय रेखा, ठीक है, कहां है इसकी पोजीशन बता रहा हूं, जो हृदय है cockroach के अंदर उसकी पोजीशन क्या होती है, रुधिर गुहा में वक्ष और अधर की मध्य पृष्ठीय रेखा, ठीक है। इनके अंदर चेंबर कितने होते हैं, अपने अंदर तो चार चेंबर की हार्ट होता है, ठीक है, चार चेंबर का होते हैं अपने अंदर, तो इनके अंदर कितने चेंबर है, डिफरेंशिएटेड इनटू थर्टीन चेंबर, तेरह चेंबर है, तेरह चेंबर है। और वह कैसे होते हैं, कीपाकार के होते हैं, कैसे होते हैं, कीपाकार, ठीक है। कीप जानते हो ना, कीप सब जानते हो, इंग्लिश में आता है फनल, ठीक है, तो कीप सब जानते हो आप, तो कीप के आकार का होता है वो, ठीक है। और इसके अंदर क्या होता है, ओस्टिया। ओस्टिया क्या है, एक मतलब जो कीप होता है, इनके जो कीप, कीप आकार का जो ऐसे होता है ना, ऐसे होता है, एनसीईआरटी में डायग्राम देखना, और उसके ऊपर क्या है, ओस्टिया एक छेद, छिद्र सा होता है ना, ठीक है, छिद्र सा होता है, मतलब एक जगह होती है, उसके अंदर जो ब्लड है वो जाता रहता है, उसको ओस्टिया बोला गया है। तो ये आपको ध्यान में होना चाहिए कि ओस्टिया होता है cockroach के अंदर। एक बार बात करते हैं श्वसन तंत्र की, किसकी बात करते हैं, श्वसन तंत्र। इंग्लिश में बात करूं तो रेस्पिरेटरी सिस्टम की बात कर लेते हैं, ठीक है जी। इसके अंदर आपको काम की बातें याद कैसे रखनी है, जैसे अपने अंदर होता है वैसे ही cockroach के अंदर होता है, cockroach के अंदर होता है। सबसे पहले जो हवा है वो यहां से इंटर होगी, यहां से इंटर होगी, ठीक है, जिसको क्या बोलते हैं, स्पाइरेकल बोलते हैं। ये क्या है, छिद्र है, ठीक है, ये क्या है, छिद्र है। इंग्लिश में क्या बोला है इनको, स्पाइरेकल बोला है। क्या बोला है, स्पाइरेकल होता बोला है। कितने होते हैं ये छिद्र जो है, ये जो स्पाइरेकल है ये कितने होते हैं, ये होते हैं भैया दस पेयर, दस पेयर मतलब दस जोड़े के अंदर होते हैं, ठीक है, ये छिद्र हो गए। उसके बाद में क्या है, ट्रेकिया, ट्रेकिया श्वास नाला, ठीक है, क्या है, श्वास नाला है उसके बाद में, ठीक है। और फिर ये जो श्वास नाला है ये किसमें, ये किसमें खुलता है, ये खुलता है श्वास नलिकाएं बनती हैं, इससे बहुत सारी श्वास नलिकाएं बनती हैं। और जो श्वास नलिकाएं हैं वहां पर क्या होता है, वहां पर गैसों का आदान प्रदान होता है विसरण विधि द्वारा, ठीक है, जो डिफ्यूजन है उससे क्या हो जाएगा, गैसों का आदान प्रदान हो जाएगा। कहां पर होगा ये आपको ध्यान में होना चाहिए कि भैया सब श्वास जो नलिकाएं हैं, जो श्वास नलिकाएं हैं वहां पर क्या होता है, गैसों का आदान प्रदान होता है। तो हवा जो है वो यहां से गई, यहां से गई और यहां पर क्या हुआ, गैसों का आदान प्रदान हो गया। अब आगे चलते हैं, बात करेंगे तंत्रिका तंत्र की। नर्वस सिस्टम कैसा होता है cockroach के अंदर, उसकी बात कर लेते हैं। तो गुच्छिकाओं का बना हुआ होता है, कैसा होता है, गुच्छिकाओं का बना हुआ होता है, ठीक है। तो गुच्छिकाओं का बना हुआ होता है, तीन कहां पर होती है, वक्ष के अंदर कितनी होती है, कितनी गुच्छिकाएं होती हैं, तीन होती हैं, और उदर के अंदर कितनी होती हैं, छह होती हैं, ठीक है। तीन कहां पर होती है, वक्ष के अंदर, और छह होती हैं उदर के अंदर। तंत्रिका तंत्र जो है वो थोड़ा सा तो सिर के अंदर होता है, सिर के अंदर थोड़ा सा होता है, और बाकी जो मुख्यतः है वो कहां पर होता है, शरीर के अधर तल पर, ठीक है, अधर तल में होता है। बाकी जो मुख्यतः वो कहां पर होता है, अधर तल में, और थोड़ा सा वो सिर के अंदर होता है। इसलिए कहा जाता है, एग्जाम एनसीईआरटी में लिख भी रखा है कि भैया cockroach का अगर सिर काट दो तो वो कुछ हफ्तों तक वो जीवित रह सकता है, कुछ दिनों तक वो जीवित रह सकता है, क्योंकि वहां पर क्या है, वहां पर तंत्रिका तंत्र ही नहीं है शरीर के अंदर। अब बात करें मस्तिष्क की, किसकी बात करें, मस्तिष्क की, इंग्लिश में ब्रेन। तो ब्रेन जो है वो कौन रिप्रेजेंट करता है, अधिग्रसिका गुच्छिका, ठीक है, अधिग्रसिका गुच्छिका जो है वो क्या रिप्रेजेंट करती है, इसका ब्रेन, मस्तिष्क, ठीक है। अब बात करें किसकी, संवेदन अंग। संवेदन अंग कौन से कौन से हैं, सेंस ऑर्गन्स कौन कौन से हैं, तो भैया कौन सा है, श्रृंगिका है, ठीक है, आंख है, मैक्सिलरी स्पर्शक है, लेबियल स्पर्शक है, और गुदा रोमक है, ठीक है, गुदा रोमक है, ठीक है। तो ये सारे क्या है, एनल सरसाई, तो ये सारे क्या है, ये क्या है, सेंस ऑर्गन्स है, स्वेदन अंग है। अब बात करें किसकी, संयुक्त नेत्र की, ठीक है। संयुक्त नेत्र की बात करते हैं, इनके अंदर नेत्र कैसी होती है, संयुक्त नेत्र होती है, और कितनी होती है, दो होती हैं, ठीक है, दो होती हैं। इनके अंदर कैसे, खास बात क्या है, दो हजार, दो हजार षटकोणीय नेत्रांशक होते हैं इनके अंदर, 2000 प्रत्येक आंख के अंदर, ठीक है। यहां पर मैंने देखो नीचे लिखा रखा है ओमिट पर आंख, ठीक है, ऐसे लगा के लिख रखा है ना, पर, पर, एक, एक नेत्र के अंदर कितने होते हैं, 2000 षटकोणीय, 2000 षटकोणीय नेत्रांशक होते हैं, जिनको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, ओमिटीडिया बोलते हैं इनको, क्या बोलते हैं, ओमिटीडिया, ठीक है। एक ही वस्तु की कई, कई प्रतिछाया देख सकता है ये, ठीक है। एक ही वस्तु के जो cockroach जो है वो एक ही वस्तु की कई प्रतिछाया देख सकता है। मतलब मैं, मेरे को cockroach दिख रहा है ना, मेरे को cockroach दिख रहा है तो उसको बहुत सारे मैं दिखूंगा, ठीक है, मैं मेरे जैसे बहुत सारे दिखेंगे, मतलब मेरे जैसे मैं ही, मेरी बहुत सारी उसको फोटोज दिखेंगे, ठीक है। आपको देख रहा है तो उसको बहुत सारी फोटोज ऐसे दिखती हैं, ठीक है, बहुत सारी फोटोज वो क्लिक करता है, तो इसको क्या बोलते हैं, ऐसी दृष्टि को क्या बोलते हैं, मोजेक दृष्टि बोलते हैं। ऐसी दृष्टि को क्या बोलते हैं, मोजेक दृष्टि बोलते हैं। ये क्या है, इनके अंदर सुग्राहिता, जो सुग्राहिता वो है वो अधिक होती है, परंतु विभेदन कम होता है इनके अंदर। ये आपको पता होना चाहिए कि cockroach के अंदर सुग्राहिता जो है वो तो अधिक होती है, लेकिन विभेदन है वो कम होता है। मतलब क्या हुआ इसका कि भैया इनके अंदर सेंसिटिविटी तो अच्छी है, मतलब कम लाइट के अंदर भी ये देख सकते हैं, मतलब अंधेरे के अंदर भी तो ये देख सकते हैं, लेकिन फोटो एचडी नहीं आती, ठीक है। जो ये देखते हैं वो एचडी में नहीं दिखता इनको, देख तो ये अंधेरे में भी सकते हैं, इनके अंदर ये ताकत है, देखते हैं अंधेरे में भी सकते हैं, लेकिन इनकी जो इमेज है वो फोटो जो है वो एचडी में नहीं होती है, इनको एचडी में नहीं दिखता। तो ये क्या है, रात्रि दृष्टि को रिप्रेजेंट करता है, मतलब अंधेरे में देख सकते हैं, एचडी नहीं दिखा तो क्या हुआ, देख तो सकते हैं ना। आगे चलते हैं, बात करें नर जनन तंत्र की, तो नर जनन तंत्र के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट बात वो क्या है कि इनका जो वर्षण है ना, वर्षण जो है वो कहां होता है, फोर्थ से सिक्स्थ जो उदरीय खंड है, ठीक है, चौथे से छठवें जो उदरीय खंड है उसके अंदर क्या होता है, इनका वर्षण होता है। वर्षण के बाद में कहा होता है, शुक्रवाहिनी, आपको सीक्वेंस पता होना चाहिए, जो अपने अंदर होता है, वुमेन्स के अंदर होता है, वैसा ही इनके अंदर है। उसके बाद क्या है, शुक्रवाहिनी, उसके बाद में शुक्राशय, शुक्राशय के बाद में क्या है, स्खलन वाहिनी, उसके बाद में नर जनन छिद्र के अंदर वो खुल जाता है। अब आगे बात करते हैं किसकी, इसके अंदर क्या है, एक छत्रक रूपी ग्रंथि होती है, नर जनन के अंदर ही क्या होती है कि छत्रक रूपी ग्रंथि होती है, ठीक है, जिसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, मशरूम ग्लैंड बोलते हैं। ये कहां पर होती है, ये होती है भैया छठवें, सिक्स टू सेवंथ, ठीक है, छठवें और सातवें का, सातवें उदरीय खंड में होती है, छठवें और सातवें उदरीय खंड के अंदर होती है, ये आपको पता होना चाहिए। फिर आगे चलते हैं, ठीक है, ये क्या है, सहायक जनन ग्रंथि, कैसी ग्रंथि है, सहायक जनन ग्रंथि है। फिर बात करें किसकी, मेल गोनेपोफाइसिस अथवा शीर्षन खंड की बात कर लेते हैं। ये क्या होता है भैया, ये होता है बाह्य जननेंद्रिय, ठीक है, क्या होता है, बाह्य जननेंद्रिय। कौन होता है, ये मेल गेनोफाइसिस या फिर शीर्षन खंड, ठीक है, किसका बना हुआ था, काइटिनी, काइटिनी असमितीय, काइटिनी असमितीय संरचना है ये, काइटिनी असमितीय संरचना है, ठीक है। जनन रंध्र के चारों ओर होती है, जनन रंध्र जो है उसके चारों ओर ये होता है। अब आगे बात करें किसकी, शुक्राणु जो है ना, शुक्राणु जो है वो कहां संग्रहित होते हैं, शुक्राशय के अंदर, ठीक है, कहां होते हैं, शुक्राशय, ये रहा देखो शुक्राशय ये रहा, तो जो शुक्राणु है वो कहां पर होते हैं, शुक्राशय में संग्रहित होते हैं। और उसके बाद में क्या होता है, पुंज के रूप में आपस में चिपके रहते हैं, ठीक है। और जो शुक्राणु है शुक्राशय के अंदर क्या हो जाएंगे, पुंज के रूप में आपस में चिपक जाएंगे। और इन पुंजों को क्या बोलेंगे, इन पुंजों को बोलेंगे शुक्राणुधर बोलेंगे। इन पुंजों को क्या बोलेंगे, शुक्राणुधर बोलेंगे। और जो शुक्राणुधर है, शुक्राणुधर है वो मैथुन के समय, मैथुन के समय विसर्जित कर दिए जाते हैं। मैथुन के समय क्या होते हैं, वो शुक्राणुधर जो है वो विसर्जित कर दिए जाते हैं। अब आगे चलते हैं, बात करेंगे स्त्री जनन तंत्र की। स्त्री जनन तंत्र के अंदर खास बातें जो है वो मैं आपको बता देता हूं। जो अंडाशय है वो कहां पर होते हैं, दो से दो से छठवें छठे उदरीय उदरीय खंड के अंदर होते हैं ये, ठीक है। और ये जो अंडाशय है वो कैसे बनते हैं, ठीक है, कैसे बनते हैं, आठ, ठीक है, आठ में, आठ से मिलकर के बनते हैं, ठीक है, आठ से मिलकर बनते हैं, ठीक है। और क्या है इसके बाद में ये बहुत सारे जो जो अंडाशय हैं ये किसके अंदर होते हैं, अंडवाहिनी, ठीक है, सारे मिलकर क्या बनाते हैं, अंडवाहिनी बनाते हैं। उसके बाद में दो जो अंडवाहिनी है वो मिलकर क्या बनाते हैं, सामान्य अंडवाहिनी बन गई है। यहाँ पर देखो दोनों आपस में जुड़ गई, सामान्य अंडवाहिनी बना ली, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं इसके अंदर। जो यहाँ पर क्या है, ये श्लेषक ग्रंथि होती है इसके अंदर। तो ये आपको डायग्राम भी आपको याद होना चाहिए, डायग्राम से क्वेश्चन आते हैं और एग्जाम के अंदर डायग्राम भी आ सकता है। तो इसके अंदर इंपॉर्टेंट बात यही है कि भैया जो अंडाशय है वो कहां पर होता है, दो से छठवें उदरीय खंड के अंदर होता है। अब बात करें फर्टिलाइजेशन, निषेचन की बात कर लेते हैं। तो जो शुक्राणु है, शुक्राणु है वो किसके अंदर होता है, शुक्राणु धर के अंदर होता है। मैंने आपको बता दिया शुक्राणु धर क्या होता है। तो शुक्राणु जो है वो शुक्राणु धर के द्वारा ट्रांसफर होते हैं, ठीक है। शुक्राणु कैसे ट्रांसफर होते हैं, शुक्राणु धर के द्वारा ट्रांसफर होते हैं, ठीक है। ये यहां पर फर्टिलाइजेशन हो गया, शुक्राणु धर के द्वारा ट्रांसफर हुआ और वहां पर क्या हुआ, निषेचन आपका हो गया। अब निषेचन के बाद में क्या होगा, निषेचित जो अंडे हैं, निषेचन होने के बाद में जो निषेचित अंडे हैं, ठीक है, एक संपुट में संकोचित होते हैं, ठीक है। जो एक जो निषेचित अंडे हैं वो कवर्ड होते हैं, वो एक कवर्ड होते हैं। किससे कवर्ड होते हैं, एक कवर्ड होते हैं, ठीक है। उसको क्या बोलते हैं, अंड कवच बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको, क्या बोलते हैं, जो कवरिंग है उसको क्या बोलते हैं, अंड कवच बोलते हैं। और ये अंड कवच है वो कितने होते हैं, ठीक है, जो औसतन जो मादा है वो कितने अंड कवच निकालती है, कितने अंड कवच है वो उत्पन्न करती है, नौ से दस, नौ से दस अंड कवच उत्पन्न करती है। औसतन मादा जो है वो नौ से दस अंड कवच उत्पन्न करती है। चौदह से एक अंड कवच के अंदर, एक अंड कवच के अंदर, प्रत्येक अंड कवच के अंदर चौदह से सोलह अंडे होते हैं, ठीक है। मतलब नौ से दस अंड कवच निकालती है और एक अंड कवच के अंदर कितने होते हैं, चौदह से सोलह अंडे होते हैं, ठीक है। अब आगे चलते हैं, या फिर जो ये जो जो निषेचित अंडे हैं उनको कहां निकाल देंगे, ये ये कहां छोड़ देंगे, भोजन वाले स्थानों पर चिपका देंगे। मतलब कोई दरार आ गई, कोई दीवार के अंदर दरारें हैं, ठीक है, तो वहां पर क्या है उनको चिपका देंगे। वहां पर क्या है भोजन भी मिलता रहे उनको, और फिर वहां पर उनको अंडों को चिपका दिया और फिर वो धीरे धीरे क्या है cockroach में बदल जाते हैं, बड़े बड़े जैसे होंगे, जैसे मैच्योर होंगे वो cockroach बन जाते हैं, ठीक है। इनको क्या बोलते हैं, अर्भक, ठीक है। जो अर्भक जो है, जो एक लार्वा होता है cockroach का, उसको क्या बोला, अर्भक, ठीक है, निम्फ बोलते हैं इंग्लिश में, ठीक है। ये वयस्क के अंदर कन्वर्ट होता है, ये वयस्क के अंदर परिवर्तन होने में कितनी, कितना, कितनी स्टेज लगती है इसको, तेरह निर्मोचन होता है कि कितने, तेरह निर्मोचन होंगे तब जाकर ये वयस्क बनता है। अर्भक वयस्क के समान ही दिखता है। जो अर्भक होता है cockroach का, जो अर्भक होता है वो कैसा होता है, वयस्क के समान ही दिखता है, वयस्क के जैसा ही दिखता है, लेकिन वो उड़ नहीं सकता, वो उड़ नहीं सकता क्योंकि, क्योंकि अर्भक के, अर्भक में क्या होते हैं, पक्ष, पक्षतल्प होते हैं, ठीक है।
जो अर्भक है वो वयस्क के समान ही दिखता है, लेकिन वो उड़ नहीं सकता क्योंकि इसके अंदर क्या है, पक्षतल्प है। पक्षतल्प क्या होते हैं, इनके अंदर विंग पैड पाए जाते हैं, ठीक है। जो वयस्क होता है उसके अंदर पंख होते हैं, लेकिन यहां पर क्या है, पंख तल्प है, ठीक है, ये पक्ष तल्प है, ठीक है, इनको क्या बोलते हैं, विंग पैड, ठीक है। तो ये अपना चैप्टर हो गया है कंप्लीट। Cockroach, cockroach वाला जो पोर्शन है वो कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। जैसा भी आपको लगे फीडबैक जरूर से देना कमेंट सेक्शन के अंदर, और ये नोट्स आपको मिलेंगे Telegram चैनल पर, जिसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, तो ज्वाइन वहां पर जरूर से कर लेना और ये आपको मिल जाएंगे। और आपको पांच मिनट नहीं लगेंगे नोट्स रिवाइज करने के अंदर, तो एग्जाम से पहले आपको बहुत अच्छी बात हो जाएगी आपके लिए। तो मेरे कहने पर एक बार ज्वाइन कर लो, इतने सारे कर रखे हैं, एक और कर लेना। अगर वीडियो पसंद आए लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करना, और लाइक्स का टारगेट जो है वो इस बार मैं दे रहा हूँ तीस लाइक का ही, पिछली बार भी आपने नहीं किया तो तीस लाइक तो करवा दो इस बार इस वीडियो पर, तो तीस लाइक जरूर से करवाना, बहुत कम टारगेट है ना, तो तीस लाइक करवा दो और अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और थोड़े सब्सक्राइब बढ़ाओ, आप भी सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, तब के लिए पढ़ते रहो। Thank you, thank you so much.